नमस्ते, Gyan4U यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आइए शुरू करते हैं झारखंड सामान्य ज्ञान के कुछ प्रश्न हम लोग लिए हैं। चलिए शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, हो समाज की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार निम्न में से क्या है? ऑप्शन ए कृषि, ऑप्शन बी शिकार, ऑप्शन सी मजदूरी करना, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कृषि हो जाएगा। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? कृषि हो जाएगा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। बिराजिया सामुदायिक पंचायत का प्रमुख कौन होता है? Option A Gond, option B Bedia, option C Karmali, option D Bega. तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी बेगा जनजाति हो जाएंगे। इसका क्या हो जाएगा? बेगा जनजाति। नेक्स्ट क्वेश्चन, झारखंड का सर्वोच्च शिखर पारसनाथ की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? ऑप्शन ए बारह सौ छियासठ मीटर, ऑप्शन बी चौदह सौ अड़सठ मीटर, ऑप्शन सी तेरह सौ पैंसठ मीटर, ऑप्शन डी बारह सौ पैंसठ मीटर। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी यानी तेरह सौ पैंसठ मीटर हो जाएगा सही आंसर। तो पारसनाथ यानी समुद्र तल से ऊंचाई तेरह सौ पैंसठ मीटर है, जो झारखंड का सर्वोच्च शिखर है। क्वेश्चन नंबर फोर की ओर चलते हैं। झारखंड के कौन सी नदी दक्षिण पूर्व की ओर प्रवाहित होती है? Option A Damodar, option B Swarnarekha, option C Ajay, option D Mayurakshi नदी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर का? तो इसका अजय नदी, ऑप्शन नंबर सी अजय नदी इसका सही आंसर हो जाएगा। यानी दक्षिण पूर्व की ओर प्रभावित होने वाला नदी कौन है? अजय नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजय नदी कहाँ से निकलती है? ऑप्शन ए मुंगेर बिहार से, ऑप्शन बी रांची झारखंड से, ऑप्शन सी आसनसोल पश्चिम बंगाल से, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मुंगेर से निकलती है, जो कि बिहार में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हुंडरू जल विद्युत गृह किस योजना के अंतर्गत आता है? Option A Swarnarekha, option B Konar, option C Damodar, option D Son. इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए स्वर्णरेखा परियोजना के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन, उन्नीस सौ चौंतीस पैंतीस में खाड़िया समाज द्वारा गठित अखिल भारतीय महासभा को किस नाम से जाना जाता है? Option A Mahasabha, option B Dhoklo, option C Oraon, option D Kharia. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा?
ढोकलो हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। यानी 1934-35 में खड़िया समाज द्वारा गठित जो अखिल भारतीय महासभा को ढोकलो शहर नाम से जाना जाता था, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, करमाली जातीय पंचायत का प्रधान कौन होता है? ऑप्शन ए मालिक, ऑप्शन बी बैगा, ऑप्शन सी नाये, ऑप्शन डी प्रधान। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए मालिक हो जाएगा। Next question, question number nine, निम्न में से कौन झारखंड के आदिम जनजाति नहीं है? Option A Asur, option B Birhor, option C Mahali, option D Korba. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? महाली हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी, सी इसका राइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यानी महाली होगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन, चांद भैरव तथा फूलों एवं झानों का संबंध झारखंड के किस जनजातीय विद्रोह से माना जाता है? ऑप्शन ए तमाड़ विद्रोह, ऑप्शन बी सफाहोड़ विद्रोह, ऑप्शन सी खरवार विद्रोह, ऑप्शन डी संथाल विद्रोह। तो चांद और भैरव और फूलों और झानों का संबंध संताल विद्रोह से है, यानी चारों का संबंध किससे? संताल विद्रोह में है। बहुत ही महत्वपूर्ण विद्रोह एग्जाम के दृष्टिकोण से। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, गंगा नारायण के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? क्या बोल रहा है? असत्य है, असत्य है। ऑप्शन नंबर ए, इनका जन्म सिंहभूम में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी, इनके नेतृत्व में 1822 और 1823 में सिंहभूम में विद्रोह हुआ। ऑप्शन नंबर सी, इनका संबंध भूमिज विद्रोह से था। ऑप्शन नंबर डी, इनका संबंध कोल विद्रोह से है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, इनका संबंध किससे था? कोल विद्रोह से था। किससे था? कोल विद्रोह से इनका संबंध था। गंगा नारायण का संबंध कोल विद्रोह से था। अगला क्वेश्चन, छोटा नागपुर कैथोलिक सभा का गठन किस वर्ष किया गया था? ऑप्शन नंबर ए 1930, ऑप्शन बी 1935, ऑप्शन सी 1933, ऑप्शन डी 1938। तो छोटा नागपुर कैथोलिक सभा का गठन कब गया था? ऑप्शन नंबर सी 1933 में किया गया था। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है।
अगला क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Question number thirteen, all Jharkhand student union का गठन कब किया गया? ऑप्शन ए उन्नीस सौ चौरासी, ऑप्शन बी उन्नीस सौ छियासी, ऑप्शन सी उन्नीस सौ सतासी, ऑप्शन डी उन्नीस सौ नब्बे। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, यानी उन्नीस सौ छियासी में किया गया था। ऑल झारखंड स्टूडेंट यूनियन का गठन किया गया था 1986 में। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्न में से कौन एक अहिंसात्मक आंदोलन था? Option A Kharwar, option B Bhumij, option C Hul, option D Ulgulan. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा खरवार आंदोलन, जो कि अहिंसात्मक आंदोलन था। अगला क्वेश्चन पंद्रह नंबर, शब्द की उत्पत्ति की दृष्टि से सदन शब्द किस भाषा से संबंधित है? Option A Khortha, option B Ho, option C Mundari, option D Nagpuri. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी नागपुरी हो जाएगा। यानी शब्द उत्पत्ति की दृष्टि से सदन शब्द नागपुरी भाषा से लिया गया है, यानी नागपुरी भाषा से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर सोलह, निम्न में से कौन झारखंड के जनजातियों का मुख्य पर्व नहीं है? Option A Sarhul, option B Karma, option C Chhath, option D Sohrai. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? छठ पर्व, यानी झारखंड के मुख्य पर्व नहीं है झारखंड। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, छठ पर्व हो जाएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन, खड़िया जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित विवाह कौन सा है? ऑप्शन ए अलोयदाई, ऑप्शन बी किरिंग बापला, ऑप्शन सी आंधी विवाह और डी इनमें से कोई नहीं। क्या जो खड़िया जनजाति में सर्वाधिक प्रचलित विवाह कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी ओलोयदाई हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अठारह नंबर क्वेश्चन, झारखंड में राज्यसभा एवं लोकसभा की सीटों की संख्या कितनी है? ऑप्शन नंबर ए छः एवं चौदह, ऑप्शन नंबर बी अठारह एवं पच्चीस, ऑप्शन नंबर सी छः एवं अठारह, ऑप्शन डी बयासी एवं चौदह। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? झारखंड में राज्यसभा बोल रहा है, राज्यसभा में कितना और लोकसभा में सीटों की संख्या कितनी है? तो इसका संख्या क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी छः हो जाएगा और फोर्टीन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, झारखंड में मुद्रा स्फीति की राशि राष्ट्रीय औसत की तुलना में ऑप्शन नंबर ए बहुत अधिक है, ऑप्शन बी लगभग समान है, ऑप्शन सी कम है, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है झारखंड सीजीएल एग्जाम के दृष्टिकोण से। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी लगभग समान है। झारखंड में मुद्रा स्फीति की राशि राष्ट्रीय औसत से क्या है? समान है, यानी इक्वल है। क्या है? इक्वल है। अगला क्वेश्चन, किस वैष्णव संत ने सोलहवीं सदी के आरंभ में पंचपरगना क्षेत्र में कुछ दिनों तक रुककर जनजातियों के बीच अपने मत का प्रचार किया? Option number A Sant Shankar Dev, option B Chaitanya Mahaprabhu, option C Sant Ramdas, option D उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी क्या हो जाएगा? चैतन्य महाप्रभु द्वारा किया गया था वैष्णव संत, यानी सोलहवीं सदी में आरंभ, जो पंच परगना यानी झारखंड क्षेत्र में कुछ दिनों तक रुक कर अपने जयंती प्रचार किया था, यानी प्रचार किया था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, मंडा पर्व का संबंध किस देवता से है? Option A Mahadev, option B Vishnu, option C Brahma, option D Krishna से। तो मंडा पर्व का संबंध किस देवता में से संबंध है? तो इसका क्या हो जाएगा? महादेव हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, महादेव हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, माजवन है क्या है? ऑप्शन ए संथालों का सुबह का नाश्ता, ऑप्शन बी संथालों का रात का भोजन, सी संस्थाओं का भोजन दोपहर के भोजन, या उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो संथालों का दोपहर का भोजन हो जाएगा, दोपहर का भोजन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी C is correct answer. Next question, question number तेईस, झारखंड राज्य में स्थित किस जिले को राज्य सरकार द्वारा पुलिस प्रशिक्षण केंद्र के रूप में परिणत कर दिया गया है? ऑप्शन ए नवरत्नगढ़ का किला, ऑप्शन बी तेलियागढ़ का किला, ऑप्शन सी पालकोट का किला, ऑप्शन डी पदमा का किला। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा लिख बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, option number D हो जाएगा, यानी पदमा का किला, जो झारखंड राज्य में राज्य सरकार द्वारा पुलिस प्रशिक्षण केंद्र के रूप में क्या बदल दिया गया है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, किस नृत्य का मंदर के पलटी मारते ही हो हैल रे कहकर पद संचालन बदल जाता है? Option A Chhechhari, option B देशवादी नृत्य, ऑप्शन सी दोडोंग नृत्य, ऑप्शन डी धुड़िया। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा?
यानी धोड़िया नृत्य जो हो हाइल रे कहकर अपना ताल को बदल देते हैं। अगला क्वेश्चन 25 नंबर क्वेश्चन, कौन सा वाद्य यंत्र सारंगी के समान है? ऑप्शन ए बनम, ऑप्शन बी ढंक, ऑप्शन सी ढोल, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए यानी ए नंबर सही है, यानी बनम हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, किसने नागपुरी भाषा को भोजपुरी की उपबोली के अंतर्गत रखा है? Option A E H Whitley, B Kanchan Prajapati, option C Dhaniram, option D George Grierson. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी यानी जॉर्ज ग्रियर्सन इसका सही हो जाएगा, यानी नागपुरी भाषा को भोजपुरी की उप बोली के रूप में रखा गया है। क्वेश्चन नंबर आगे यानी 27 नंबर क्वेश्चन, आदिवासी पत्रिका का प्रकाशन कब आरंभ हुआ? यानी आदिवासी क्या हो जाएगा? आदिवासी, आदिवासी पत्रिका का प्रकाशन कब आरंभ हुआ? ऑप्शन ए 1945, ऑप्शन बी 1947, ऑप्शन सी 1952, ऑप्शन डी 1965। तो इसका सही आंसर आपको बताना है। 27 नंबर क्वेश्चन, आदिवासी पत्रिका, तो इसका प्रकाशन आरंभ जो हुआ था 1947 में हुआ था, तो देश के आज़ाद होने के साथ साथ ही। अगला क्वेश्चन 28 नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी प्यारे केरकेट्टा की पुस्तक नहीं है? Option A Jama Bahar, option B Mered, option C Ladro Somdhi, option D Okoma Bugina. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है ओकोमा बुगिना। 29 नंबर क्वेश्चन, आदिवासी अस्तित्व और झारखंडी अस्मिता के सवाल नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Option A Kewal Soren, option B Pyare Kerketta, option C Raghunath Murmu, option D Ramdayal Munda. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Ramdayal Munda, D number correct हो जाएगा, यानी रामदयाल मुंडा इसका लेखक हैं पुस्तक के, यानी आदिवासी अस्तित्व और झारखंडी अस्मिता के सवाल। अगला क्वेश्चन, सोनुआ जलप्रपात किस जिले में स्थित है? सोनुआ जलप्रपात किस जिले में स्थित है? Option A Ranchi, option B Khunti, option C Lohardaga, option D Bokaro. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? रांची हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रांची जिला में स्थित है। तो ये थे हम लोगों का 30 क्वेश्चन, जो कि सीजीएल एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। Thank you.